नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सबका sarkari pariksha चैनल में। मैं उमेश मौर्य हाजिर हूं एक नया स्पॉटलाइट वीडियो लेकर। दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है आप सबके लिए, because topic ही कुछ ऐसा है। दोस्तों ये महीना यानी कि जुलाई 2022 का महीना चल रहा है और आईटीआर भरा जाना स्टार्ट हो चुका है। आप लोगों में से बहुत सारे लोग आईटीआर भरते होंगे, मैं भी आईटीआर भरता हूं, मेरे कुछ दोस्त भी आईटीआर भरते हैं। उन दोस्तों में से एक दोस्त ने इस बार मुझे फ़ोन किया। हर साल वो आईटीआर भरते थे, पिछले पाँच छः साल से वो आईटीआर भर रहे हैं, लेकिन इस बार वो थोड़ा सा कंफ्यूज हो गए because इस बार जो है कुछ नया टैक्सेशन सिस्टम लागू हुआ है। अगर आपने फाइनेंस बजट ध्यान से सुना हो, पढ़ा हो, निर्मला सीतारमण जी के द्वारा जो पेश किया गया था, तो उसमें एक नया टैक्सेशन सिस्टम का जिक्र किया गया था और वो था वीडीए के ऊपर, यानी कि वर्चुअल डिजिटल एसेट्स के ऊपर वो टैक्सेशन सिस्टम बताया गया था, राइट। और वही सिस्टम जो है वो 1 जुलाई 2022 से लागू किया जा चुका है। तो इन्हीं सारी चीज़ों को लेकर थोड़ा भाई साहब जो है कंफ्यूज हो गए, मेरे दोस्त जो हैं वो कंफ्यूज हो गए। हुआ क्या कि भाई साहब ने कुछ cryptocurrencies ले रखी थी। अब वो कैसे दिखाना है, कैसे उसको शो करना है, गवर्नमेंट को दिखाना भी चाहिए या नहीं दिखाना चाहिए, <laughs> ये सब उलझन में वो पड़े हुए थे। और भाई साहब ने मुझसे पूछा कि यार कुछ इसमें हेल्प कर सकते हो क्या? तो मैंने कहा जी बिल्कुल, जो थोड़ा बहुत मुझे मालूम है बता पा रहा हूँ आपको, है ना। तो मुझे ये लगा कि शायद आप लोगों में से बहुत सारे लोग इसमें कंफ्यूजन में चल रहे होंगे। आईटीआर भरा जाना बहुत इंपॉर्टेंट होता है और उसमें जो जो चीज़ें पूछी जाती हैं उसको ऑनेस्टी के साथ आपको बताना चाहिए, है ना। तो कहीं पे भी अगर कोई कंफ्यूजन है तो वो मैं थोड़ा इसमें आपको दूर करने की कोशिश करूंगा, ध्यान से समझिएगा। और बहुत सारे इसमें टर्म्स मिलेंगे, मोटे जो टर्म्स हैं वो आपको मैं समझा दूंगा, लेकिन अगर आप उनको डिटेल में जानना चाहेंगे तो ज़रूर आप मुझे कमेंट में करिएगा कि हर एक टर्म को आपको कितना और अच्छे तरीके से समझना है, है ना, ताकि वो आपके कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के टर्म में भी थोड़ा से एडवांटेज देने वाला हो जाए, राइट। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि यहाँ पे जो नया टैक्सेशन सिस्टम लागू किया गया है 2021-22 फाइनेंशियल ईयर से, वो क्या है और उसमें जो टर्मिनोलॉजी यूज की गई की गई है उसका मतलब क्या है, है ना। तो अगर यहाँ पे आप देखो तो क्या है लिखा, 1% TDS to be charged on cryptocurrency transactions from July 1 2022। तो ये 1% TDS की सिर्फ बात की जा रही है cryptocurrency के ऊपर, है ना। लेकिन अगर आपने फाइनेंस बजट को ध्यान से सुना हो, पढ़ा हो, तो उसमें cryptocurrency का जिक्र नहीं है। वहां पे क्या है, वर्चुअल डिजिटल एसेट्स का जिक्र है, यानी कि वीडीए का जिक्र है, राइट। अब ये है क्या, क्या मतलब है इसका, ब्रॉड मीनिंग क्या है, थोड़ा सा समझने की कोशिश करेंगे। लेकिन मोटे तौर पे मैं आपको बता दूं कि वीडीए जो है उसका एक ब्रॉड मीनिंग है, वीडीए के अंदर ही cryptocurrency आती है, राइट। तो ये आप कंफ्यूज मत होइएगा, है क्या, कैसे है, इसका मतलब क्या है टैक्सेशन सिस्टम, उसको थोड़ा समझ लेते हैं पहले। तो इसका मतलब यही है कि the TDS deduction 1% will be applicable to all virtual digital asset यानी कि VDA transfers including cryptocurrencies and non-fungible tokens NFTs worth over 10,000। तो भैया यहाँ पे चाहे वो आपकी cryptocurrency हो, चाहे वो आपकी एनएफटी हो, है ना, वो आपके वीडीए कॉन्सेप्ट में आती है, आपके यानी कि आपके वर्चुअल डिजिटल एसेट में आती है, है ना। मोटी बात तो आप ये पहले समझ लीजिए कि जब आप वीडीए की बात करते हैं यानी कि वर्चुअल डिजिटल एसेट्स की बात करते हैं तो उसमें आपकी जो एनएफटीज हैं वो भी आ जाती हैं, आपने अगर कोई cryptocurrency ले रखी है तो वो भी इसमें आ जाती है। इसीलिए यहाँ पे गवर्नमेंट ने हर एक टर्म को ना रखकर सिर्फ एक ब्रॉड मीनिंग देने वाला टर्म यूज किया है, that is virtual digital assets. मतलब ऐसे एसेट्स जिनको आप डिजिटली तैयार करते हैं एक तरीके से और डिजिटली उनको स्टोर करते हैं, उनका डिजिटल ट्रांजैक्शन करते हैं या डिजिटल उसका व्यापार करते हैं, राइट। तो ये मोटा कॉन्सेप्ट समझ में आ गया। तो अगर ये एसेट्स आप टेन थाउजेंड रुपए के ऊपर की कॉस्ट पे ट्रांजैक्शन करते हैं तो ट्रांजैक्शन पे ही सिर्फ वन परसेंट TDS काटा जाएगा, राइट। TDS आपको पता है कि टैक्स डिडक्शन ऑन सोर्स, यानी कि आपका यहाँ पे जो वीडीए है वो एक सोर्स की तरह काम करेगा जिसपे ये टैक्स डिडक्शन होना है। कितना होना है? वन परसेंट का होना है, राइट। ये मोटी बात आप समझ लीजिए। दूसरा, ये जो टैक्सेशन सिस्टम है वो newly introduced clause 47A of the income tax act, income tax act का जो क्लॉज 47A है उसके तहत इसको लागू किया गया है। और अगर हम यहाँ पे समझें कि वीडीए है क्या, मतलब कि वीडीए जो है इस क्लॉज में, इस एक्ट में कैसे डिफाइन किया गया है, तो ये भी आप समझ लीजिए। Any information, code, number, token except Indian or any other foreign currency that is generated through cryptographic or other means, right? मतलब क्या है कि यहाँ पे आपको जो इंडियन और फॉरेन करेंसी है उसको छोड़कर सिर्फ, राइट, करेंसी जो है, जो इंडियन करेंसी है या जो फॉरेन करेंसी है, जो रेगुलेटरी बॉडीज के द्वारा या सेंट्रल बैंक के द्वारा मॉनिटर होती है, रेगुलेट होती है, उन करेंसीज को छोड़कर, राइट, ये करेंसी जो है वो cryptocurrency और जो रियल करेंसी उसमें बड़ा बहुत बड़ा फर्क है, है ना। तो cryptocurrency क्या है उसके डिटेल में तो मैं आपको यहाँ पे नहीं समझाने वाला हूँ, लेकिन मोटे तौर पे आपको समझ में आता है कि cryptocurrency भी जो है एक डिजिटल करेंसी, एक वर्चुअल करेंसी है जिसको डिजिटली क्रिएट किया जाता है और उसी के टर्म में वहाँ पे एक्सचेंजेस किए जाते हैं, बिजनेस किया जाता है, है ना। और उसके पीछे एक टेक्नोलॉजी काम करती है और वो टेक्नोलॉजी जो है वो ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी बोली जाती है, राइट। और जिस नेटवर्क के तहत ये ट्रांजेक्शन होता है या जो बिजनेस होता है उसको हम पीयर टू पीयर नेटवर्क बोलते हैं। तो ये कुछ टर्म्स हैं, आपको बेसिक तौर पे ये मोटे तौर पे जान लेना चाहिए। अगर आपको इसको डिटेल में समझना है तो प्लीज मुझे कमेंट करिएगा, राइट। हमारा मेन टॉपिक ये है कि ये जो टैक्सेशन सिस्टम है इसमें जो वीडीए कॉन्सेप्ट है उसको समझना, राइट। तो ये चीज आपको समझ में आ गया कि यहाँ पे कोई भी इंफॉर्मेशन, कोई भी कोड, कोई भी नंबर, कोई भी टोकन जो क्रिप्टोग्राफिक मीन से तैयार की जा रही है वो वीडीए कॉन्सेप्ट में आएगी, वीडीए की डेफिनेशन में आएगी, एक्सेप्ट इंडियन और फॉरेन करेंसी, राइट। तो आपको इंडियन और फॉरेन करेंसी को वीडीए में नहीं जोड़ना है, तुरंत इसको अपने दिमाग से पहले तो बाहर कर दीजिए, राइट। और मोटे तौर पे ये जो यहाँ पे कॉन्सेप्ट रखा गया है, ये टैक्सेशन सिस्टम रखा गया है, वो एनएफटी के लिए भी रखा गया है, मतलब कि नॉन फंजिबल और any other similar tokens are included in this definition, right. मतलब ये है कि एनएफटीज के सिमिलर ही अगर कोई अदर वहां पे एसेट आ रहा है तो वो भी इसमें इंक्लूड किया जाएगा। और फाइनली ये जानना बहुत जरूरी है भैया कि 30% tax will apply to all forms of virtual digital assets और crypto assets that are sold at a profit. मतलब कि आपके पास इस फाइनेंशियल ईयर में अगर वर्चुअल डिजिटल एसेट्स हैं, इनका आपने बिजनेस किया है और इससे आपको प्रॉफिट हुआ है, तो उस प्रॉफिट का 30%, मतलब पूरा जो आपको प्रॉफिट हुआ है 30% आपको टैक्स देना ही पड़ेगा। और इंपॉर्टेंट बात यह है कि आप किसी भी स्लैब में आए, चाहे वो आप 10% के स्लैब में आए चाहे 20% के स्लैब में आए, उससे मतलब नहीं है, ये अलग ही पूरा आइसोलेट करके रखा गया है ये टैक्सेशन सिस्टम। मतलब आपके पास अगर आप 10% के स्लैब में आते हो, 20% के स्लैब में आते हो, तो आप बोल रहे हो कि यार मुझे तो यहाँ पे 10% के स्लैब में भी मैं कमा रहा हूँ, तो मुझे यहाँ पे 30% देना ही नहीं है। तो भैया यहाँ पे आप किसी भी स्लैब में आओ, मोटे तौर पे आप ये जान लीजिए कि क्रिप्टो या वीडीए जो बिजनेस है, वर्चुअल डिजिटल जो बिजनेस है, वो पूरी तरीके से आइसोलेट करके रखा गया है, इसमें आपको टैक्स देना ही पड़ेगा 30% का। तो 1% जो है वो ट्रांजैक्शन का है, एक्सचेंज का है, TDS, और प्रॉफिट जो हो रहा है सोल्ड करने के बाद वो 30% आपको देना पड़ेगा, चाहे आप 10% के स्लैब में आए चाहे 20% के स्लैब में आए, राइट। ये आपको छूट इसमें एक तरीके से नहीं मिलने वाली है। तो पहली बात तो ये आप जान लीजिए। दूसरा, एक इनकम टैक्स रिटर्न में जो टर्म चलता है loss setup rule. Loss setup rule ये कहता है कि भैया आप अगर आ, कोई बिजनेस कर रहे हैं या मल्टीपल बिजनेस कर रहे हैं, एक बिजनेस में आपको मुनाफा हो रहा है, एक बिजनेस में आपको घाटा हो रहा है, या दो तीन बिजनेस में आपको घाटा हो रहा है और एक बिजनेस में आपको काफी प्रॉफिट हो रहा है, तो फाइनली जब आप आईटीआर भरते हैं तो उसमें आप एक लॉस सेटअप रूल अप्लाई कर सकते हैं। आपके लिए ऑप्शन होता है कि एक जो नेट प्रॉफिट निकल के आए, मतलब कि आप जो डिफरेंट बिजनेस चला रहे हैं जहां पे लॉस चल रहा है, उस लॉस की भरपाई करने के बाद जो नेट प्रॉफिट है उसको आप आईटीआर में भर सकते हैं। लेकिन यहाँ पे वीडीए में ऐसा रूल नहीं रखा गया है, पूरी तरीके से इसको आइसोलेट कर दिया गया है, तीस परसेंट आपको देना ही पड़ेगा। तो यहाँ पे एक तरीके से आप गवर्नमेंट के इंटेंशन को भी समझ सकते हैं कि अगर आप यहाँ पे दिमाग में आपको ये चल रहा हो कि गवर्नमेंट अब पूरी तरीके से लीगलाइज करने जा रही है या बहुत अच्छे से प्रमोट करने जा रही है, तो भैया ये जो बजट रहा है उसमें ऐसा देखने को तो नहीं मिला है, because government ने जिस तरीके से इसको आइसोलेट आइसोलेट किया है वहां पे बिल्कुल नहीं समझ में आ रहा है कि गवर्नमेंट वर्चुअल डिजिटल एसेट्स को प्रमोट करने जा रही है। हाँ, ये जरूर है कि सेंट्रल बैंक को एक तरीके से आदेश दिया गया है कि वो इसके टर्म में रेगुलेटरी बॉडी सेटअप करे, एक तरीके से विचार करे कि वो रेगुलेशंस क्या हो सकते हैं या कोई रेगुलेटरी बॉडी की जरूरत पड़, पड़ेगी तो वो हम कैसे बनाएंगे और रूल्स क्या होंगे, राइट। लेकिन मोटे तौर पे आप जान लीजिए कि इंडिया में लीगलाइज तो है लेकिन इसको प्रमोट नहीं किया जा रहा गवर्नमेंट के द्वारा, राइट। ये आप दिमाग में जरूर रखिए। तो भैया ये है बेसिकली टैक्सेशन सिस्टम जो आपके लिए रखा गया है दो हज़ार इक्कीस बाईस के लिए, इसका मतलब यही है। आप थोड़ा सा यहाँ पे समझ लेते हैं वीडीए और उसके तहत आने वाले जो टर्म्स हैं उसका ब्रॉड मीनिंग क्या है, उसका थोड़ा से एक तरीके से उसको हम डिकोड कर लेते हैं और अच्छे से समझ लेते हैं कि इसका मतलब क्या है। तो what are virtual digital assets, तो मैंने आपको बताया एनी इंफॉर्मेशन, कोड, नंबर और token, non fungible token etcetera, non Indian, not Indian और फॉरेन करेंसी। मतलब कोई भी इंफॉर्मेशन, कोई भी कोड, कोई भी नंबर, कोई भी टोकन, नॉन फंजिबल टोकन है, वो सब जो है आपके लिए वर्चुअल डिजिटल एसेट्स में काउंट किए जाएंगे, सिर्फ और सिर्फ इंडियन एंड फॉरेन करेंसी को छोड़कर। ये दिमाग में आप रखिए, राइट। दूसरा, created by cryptographic means, process और अदरवाइज। ऐसे एसेट्स जो क्रिप्टोग्राफिक मींस के द्वारा तैयार किए गए हैं वो वर्चुअल डिजिट्स में आएंगे। अब ये क्रिप्टोग्राफिक क्या है? तो भैया क्रिप्टोग्राफी जो है वो एक प्रोसेस है, एक प्रोसेस है जिसमें एक तरीके से आपके द्वारा जो जनरेटेड मैसेज है, आपके द्वारा जो जनरेटेड कोई एसेट है, एसेट है तो उसको एक कोड में लिख दिया जाता है, उसको कन्वर्ट कर दिया जाता है नॉन रीडेबल फॉर्म में, और उसकी रीडिंग जो है सिर्फ सिर्फ और सिर्फ आप कर सकते हैं। यानी कि वर्चुअल डिजिटल एसेट्स का जो ओनर है सिर्फ वही इन रीडिंग्स को कर सकता है, इन मैसेजेस को पढ़ सकता है। थर्ड पार्टी, अदर पार्टी उसको नहीं समझ पाएगी। जैसे एक तरीके से बोला जाता है ना, व्हाट्सएप के लिए प्रचार किया जाता है कि आपके जो मैसेजेस हैं वो इनक्रिप्टेड हैं, है ना, वो दूसरा उसको इसमें हैक नहीं कर सकता है, उसको पढ़ नहीं सकता है, है ना। तो वैसा ही कुछ यहाँ पे कॉन्सेप्ट है कि जो क्रिप्टोग्राफिक मीन्स हैं, जो क्रिप्टोग्राफिक प्रोसेस है, उससे जनरेटेड एसेट, उससे जनरेटेड मैसेज, उससे जनरेटेड कोड, है ना, वो सारा का सारा सिर्फ और सिर्फ आप यानी कि डिजिटल एसेट्स के ओनर ओनर के नाते ही आप उसको पढ़ पाएंगे, दूसरा उसको नहीं पढ़ पाएगा। तो ये एक एडवांटेज है क्रिप्टोग्राफिक का। तो इस माध्यम से अगर आप कोई एसेट तैयार कर रहे हैं तो वो आपके लिए वर्चुअल डिजिटल एसेट्स होगा। इतना क्लियर है। दूसरा, providing a digital representation of virtual exchange with the promise of an intrinsic value, मतलब कि जो एक तरीके से प्रॉमिस क्रिएट करती है इंट्रिंसिक वैल्यू के साथ, राइट, और वो आपकी वैल्यू को एक्सचेंज करा सकती है, तो वो वीडीए में आएगी। मतलब वहां पे मॉनेटरी कॉन्सेप्ट अगर जुड़ पा रहा है उस एसेट के साथ जो आपने डिजिटली क्रिएट किया है, तो वो अगर मॉनेटरी कॉन्सेप्ट तैयार हो पा रहा है, मॉनेटरी एडवांटेज आपको दे रहा है, तो वो वीडीए में इंक्लूड की जाएगी। ये मतलब है इस टर्मिनोलॉजी का, राइट। अगर हम यहाँ पे अदर समझने की कोशिश करें तो ये है कि works as a store of value और यूनिट ऑफ अकाउंट। ऐसा एसेट जो आपके लिए यूनिट की तरह काम करता है, एक अकाउंट यूनिट की तरह काम करता है, एक वैल्यू की तरह काम करता है, तो वो वीडीए की तरह काम करेगा। मैंने जो मोटा कॉन्सेप्ट आपके दिमाग में बैठाया वो ये है कि अगर मॉनेटरी कॉन्सेप्ट वहां निकल कर आ रहा है, मॉनेटरी एडवांटेज आपको मिल रहा है उस एसेट से, तो वो वीडीए में इंक्लूड की जाएगी। ये गवर्नमेंट ने यहाँ पे क्लियर किया है, right. This types of assets can be transferred, stored और ट्रेडेड इलेक्ट्रॉनिकली। अगर इस एसेट को हम ट्रांसफर कर सकते हैं, स्टोर कर सकते हैं इलेक्ट्रॉनिकली, तो वो वीडीए में इंक्लूड की जाएगी, राइट। ये आपको क्लियर हो गया, राइट। चलिए देखते हैं यहाँ पे कि जो आ, हमने आइटम्स एक तरीके से बना रखे हैं, हम जिनको यूज कर रहे हैं, जो थोड़ा बहुत समझ पा रहे हैं, उन आइटम्स में से किस आइटम को हमने इस डेफिनेशन से एक्सक्लूड किया है, वीडीए कॉन्सेप्ट से किसको एक्सक्लूड किया है, किसको हम वीडीए में काउंट नहीं करते हैं। तो भैया यहाँ पे 30 जून 2022 को central board of direct taxes यानी कि सीबीडीटी ने एक एक तरीके से यहाँ पे क्लियर किया है कि किन एसेट्स को हम वीडीए नहीं मानते हैं। यानी कि अगर वो एसेट्स आपके पास हैं तो आप टेंशन मत लो, वो वीडीए के दायरे में नहीं आएंगे। तो क्या है, तो भैया माइलेज पॉइंट्स जैसे मिलते हैं, रिवॉर्ड पॉइंट्स मिलते हैं, लॉयल्टी कार्ड्स मिलते हैं, राइट, और और भी कुछ ऐसी चीजें जहां से डायरेक्ट मॉनेटरी कंसिडरेशन होता है, राइट। रिवॉर्ड है, बेनिफिट है, लॉयल्टी है, इंसेंटिव है, रिबेट है, प्रमोशनल प्रोग्राम है for the purchase of any discount goods और सर्विस have been excluded. ये सारी चीजें जो है वो क्या है, एक्सक्लूड कर दी गई हैं। मतलब ये है, फिर वही कॉन्सेप्ट निकल के आ रहा है कि ऐसी चीजें जिनसे मॉनेटरी कॉन्सेप्ट नहीं निकल रहा है, मॉनेटरी दायरे में नहीं आ रहे हैं, तो वो हम सब उसको एक्सक्लूड कर रहे हैं, है ना। रिवॉर्ड पॉइंट्स आपको मिलते हैं, तो उस रिवॉर्ड पॉइंट को जब तक आप रिडीम नहीं कराते हैं, आपको बहुत सारे रिवॉर्ड पॉइंट्स मिलते हैं, है ना। आप चाहे अमेजॉन से कोई पेमेंट कर रहे हैं, कोई सर्विस ले रहे हैं, या कोई चीज़ परचेज कर रहे हैं, गूगल पे से कुछ कर रहे हैं, तो आपको वो जो रिवॉर्ड पॉइंट्स मिलते हैं उसको आप क्या करते हो, रिडीम कराने जाते हो। रिडीम करने का मतलब है उसको आप एक तरीके से सर्विस ले रहे हो, गुड्स को परचेज कर रहे हो, फिर उसकी एक आपको एक कॉस्ट देनी पड़ती है। तो वो रिवॉर्ड पॉइंट एक तरीके से आपको कन्वर्ट कर रहा है मॉनेटरी एक्टिविटी में, और उस एक्टिविटी के बाद जो चीज होगी उस पर वो एक टैक्सेशन का सिस्टम लागू होगा, है ना। सिर्फ और सिर्फ आपके पास रिवॉर्ड पॉइंट्स हैं तो वो आपका एसेट नहीं माना जाएगा, ये इतना क्लियर है, राइट। तो ये आपको सीबीडीटी ने यहाँ पे क्लियर कर दिया है। दूसरा, यहाँ पे अगर आपको समझाने की मैं कोशिश करूं कि एनएफटीज क्या हैं, वीडीए में एनएफटी, cryptocurrency और ये सारी चीजें आती हैं, है ना। तो अब थोड़ा सा यहाँ पे माइक्रो लेवल पे समझ लेते हैं कि एनएफटी क्या है। cryptocurrency भी मैंने मोटे तौर पे आपको समझा दिया है, है ना। आपको डिटेल में समझना है तो मुझे जरूर कमेंट करें। तो एनएफटी को समझ लेते हैं। एनएफटी का मतलब क्या होता है? नॉन फंजिबल टोकन्स। क्या होता है? Non fungible tokens and these are tradable digital assets. ये डिजिटली जिनका हम व्यापार कर सकते हैं वो इस दायरे में बोली जाती हैं, राइट। और क्या होता है ये? The computer file can be anything from an image to a GIF और ऑडियो क्लिप। मतलब कि आपकी कोई ऑडियो क्लिप है, आपकी जीआईएफ फाइल है, वो सब जो है एनएफटी में आएंगी। बहुत ही एक तरीके से कॉमन और पॉपुलर इस समय चल रहा है एनएफटी, है ना। देखिए अभी तक ये अगर दो चार साल पहले की आप बात करें तो ये बहुत पॉपुलर नहीं था, बहुत कॉमन नहीं था, लेकिन आज की डेट में काफ़ी पॉपुलर हो रहा हो रहा है, बहुत कॉमन हो रहा है। बड़ी बड़ी जो सेलिब्रिटीज हैं, बड़ी बड़ी जो पर्सनैलिटीज हैं, वो इसमें इंटरेस्ट ले रही हैं। चाहे वो बॉलीवुड एक्टर अमिताभ बच्चन हो, शाहरुख खान हो, सलमान खान हो, ये सब लोग अपनी अपनी एनएफटीज एक तरीके से जारी करने वाली हैं या इसमें इंटरेस्ट रखती हैं, राइट। तो क्यों जारी करेंगी? मोटे तौर पे यही समझ लीजिए, क्योंकि उनके पास एक तो पहली बात तो वो फेमस पर्सनैलिटीज हैं, उनकी पर्सनल और प्रोफेशनल लाइफ से जुड़ी हुई बहुत सारी यादें हैं, बहुत सारी चीज़ें हैं जिसको वो ओरिजिनली ओन करते हैं, उनके पास वो चीज़ है, है ना। तो वो उसको एनएफटी के माध्यम से लॉन्च कर सकते हैं, कोई भी अगर उसको ओन करना चाहता है, है ना। तो ओनिंग कोई क्यों करेगा, उसको क्यों खरीदेगा? तो दो ही रीजन होता है। एक तो ये होता है कि खरीद कर इसको रीसेल किया जाए, इसका ऑक्शन किया जाए, और एक वो लोग होते हैं जो स्टेटस सिंबल के रूप में उन चीजों को खरीदते हैं और अपने घरों में रखते हैं, है ना। जैसे अगर किसी को पिकासो की पेंटिंग मिल गई तो भैया बोलेंगे ये पिकासो की पेंटिंग है, ये ओरिजिनल पेंटिंग है, मेरे पास है, है ना। तो वो एक स्टेटस सिंबल उसके लिए बन जाता है, तो इस तरीके से वो उसको अपने पास रखता है। तो ये दो पर्पजेज होते हैं वीडीए को खरीदने के लिए या एनएफटीज को खरीदने के लिए। तो ये है बेसिकली एनएफटी, आप समझ गए होंगे। NFT include things like real estate, art and sports cards. Sports cards भी इसमें इंक्लूड किए जाते हैं। जैसे मान लो कि आपका फुटबॉल में कोई बहुत ही फेमस हीरो हो, आप एक तरीके से जो भी मान लो आप रोनाल्डो को बहुत पसंद कर रहे हैं, है ना, रोनाल्डो की कोई ऐसी पिक्चर आपने कैप्चर की है या कोई ऐसी पिक्चर जो आप ओन करना चाहते हैं, बहुत आप लाइक कर रहे हैं और आपके पास वो आ जा रही है, तो वो आपके लिए वो क्या हो जाती है, एनएफटी का काम करती है, राइट। तो ऐसी बहुत सारी फील्ड्स हैं। सिर्फ मोटा कॉन्सेप्ट ये रखिए कि ऐसे मूवमेंट्स, ऐसी ऑडियो, ऐसी क्लिप्स, ऐसे जीआईएफ्स अगर आप ओरिजिनली ओन करते हैं तो वो आपके लिए एनएफटी माना जाता है, एनएफटी एसेट माना जाता है, राइट। तो ये है भैया बेसिकली एनएफटी का कॉन्सेप्ट। अब यहाँ पे अगर मैं आपको समझाने की कोशिश करूं कि फंजिबिलिटी क्या है, अभी तो हमने बात कर लिया एनएफटी की, नॉन फंजिबल टोकन्स। अब फंजिबल क्या होता है ये भी समझ लीजिए। तो भैया देखो, अगर डेफिनेशन से आप इसको समझना चाहो चाहो तो fungible tokens are those that can be mutually exchanged for for another token like for like. मतलब ये है कि लाइक फॉर लाइक के लिए अगर आप एक्सचेंज कर रहे हैं तो उसको हम फंजिबल बोलते हैं। मतलब कि वो जो एसेट है वो फंजिबल है, उसका आप एक्सचेंज कर सकते हैं लाइक फॉर लाइक कॉन्सेप्ट के तहत। मतलब कि जो मेरे पास है वो तेरे पास है, चल हम एक्सचेंज कर लेते हैं, है ना, इसमें किसी का घाटा नहीं, किसी का मुनाफा नहीं। तो ये जो म्यूचुअल वैल्यू है, म्यूचुअल जो अंडरस्टैंडिंग है, वो इस डेफिनेशन से निकल कर आती है और उसको हम टर्म देते हैं दैट इज फंजिबल, राइट. अच्छा, एग्जाम्पल के तौर पे इसको समझते हैं। मान लीजिए कि राम है, राम के पास बिटकॉइन है और वो उसके पास जो बिटकॉइन है वो श्याम के वन बिटकॉइन से उसको स्वैप करना चाहता है, और मतलब उसको एक्सचेंज करना चाहता है, और वहां पे ये म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग है कि neither party will be better or worse off. मतलब कि ये नहीं हम मानते कि ना तो श्याम की बिटकॉइन की वैल्यू बहुत ज़्यादा है या बहुत कम है, और ना राम की बिटकॉइन की वैल्यू बहुत ज़्यादा है या बहुत कम है। सिंपली हम वहाँ पे क्या कर रहे हैं, मान रहे हैं कि दोनों की वैल्यू इक्वल है और उसको हम स्वैप करना चाह रहे हैं, राइट। तो वो आपके लिए एक तरीके से वहाँ पे उसको कर रहा है, राइट। दूसरा, some examples of fungible assets include currencies, commodities and precious stones. ये भी क्या होंगे, आपके फंजिबल एसेट्स माने जाएंगे, right. Currencies, commodities and precious stones, इनका जो व्यापार होगा, इनका जो एक्सचेंज होगा, इनका जो ट्रांसफर होगा, वो क्या होता है, ज्यादातर रेगुलेटरी बॉडीज के द्वारा, रेगुलेटेड नियमों के द्वारा होता है, राइट। तो उन नियमों से ये बंधी हुई कमोडिटीज होती हैं, इस वजह से इसको आप क्या बोलेंगे, फंजिबल कमोडिटीज बोलेंगे। हालांकि देखिए मैंने यहाँ पे जो एग्जांपल लिया है वो राम और श्याम का बिटकॉइन बिटकॉइन के टर्म में लिया है। आप बिटकॉइन को तुरंत आप यहाँ पे कंफ्यूज मत होइएगा यार अभी तो आपने एनएफटी में इसको कैटेगराइज किया। तो भैया मैं वहां पे सिर्फ और सिर्फ उसके आ, उसके वैल्यू बढ़ने और घटने के टर्म में बोल रहा हूं। मैं यहाँ पे सिर्फ क्या बोल रहा हूँ कि एक्सचेंज का माध्यम बोल रहा हूँ कि मान लो यहाँ पे फिजिकली आपके पास कोई ऐसी चीज है, राम के पास कोई ऐसी चीज है जो एक तरीके से श्याम के उस यूनिट के साथ वो एक्सचेंज करना चाह रहा है, ट्रांसफर करना चाह रहा है विदाउट कंसिडरिंग लॉस और प्रॉफिट, राइट। तो ये मतलब है जब आप ये कंसिडर कर लेते हैं बिना नफा और नुकसान के और सिर्फ और सिर्फ आप एक्सचेंज करते हैं लाइक फॉर लाइक कॉन्सेप्ट दिमाग में रखकर, तो वो आपके लिए फंजिबल टोकन बन जाता है, राइट। तो ये I hope आपको क्लियर हो गया होगा। यही था मोटा कॉन्सेप्ट, राइट। अगर हम यहाँ पे इसको समझने के बाद अपने दिमाग में ये रखें कि यार हमारे लिए बेटर क्या है, क्या एनएफटी खरीदना बेटर है या पूरा का पूरा जो वीडीए कॉन्सेप्ट है इसमें इन्वेस्टिंग करना सही है, cryptocurrency ज़्यादा से ज़्यादा रखना चाहिए या नहीं रखना चाहिए। तो आप ये समझ लीजिए कि चाहे वो cryptocurrency हो चाहे वो एनएफटी हो, ये पूरी की पूरी आपके रिस्क फैक्टर पे डिपेंड करता है। आप कितना बड़ा रिस्क फैक्टर ले सकते हैं अपनी लाइफ में, अपनी गाढ़ी कमाई में, राइट। Because पूरी दुनिया में ये एक तरीके से पॉपुलर हो रहा है, कॉमन हो रहा है, लेकिन रिस्क फैक्टर भी जुड़ा हुआ है। Because अगर मैं एनएफटी का ही एग्जांपल लूँ दोस्तों, तो अगर आप अमिताभ बच्चन का कोई एक कोई एक पिक खरीदना चाहते हैं, कोई एक ऑडियो खरीदना चाह रहे हैं, है ना, तो जरूरी नहीं है कि आप अमिताभ बच्चन के फ़ैन हैं तो पूरी दुनिया अमिताभ बच्चन के फ़ैन हो, है ना। तो ये डिपेंड करता है कि आपका इंटरेस्ट किस चीज़ में है। अगर आप पर्टिकुलर एक चीज़ में इंटरेस्टेड हैं तो ज़रूरी नहीं कि दूसरा आदमी भी उस चीज़ में इंटरेस्टेड हो। आपने उस चीज़ को हज़ार डॉलर में ख़रीद लिया, दस लाख में ख़रीद लिया, बीस लाख में ख़रीद लिया, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि आपको आपकी वैल्यू रीसेल करने पे मिल जाए, because ये डिपेंड करेगा कि अदर पार्टी भी उसमें इंटरेस्ट रखती है या नहीं रखती है, राइट। और दूसरा इंपॉर्टेंट चीज़ मैं आपको बता दूं कि ये जो वर्चुअल डिजिटल एसेट्स चल रहे हैं, ना तो इनकी कोई हिस्ट्री है, ना तो इनको टेक्निकली उस तरीके से मॉनिटर किया जा रहा है रेगुलेटरी बॉडीज़ के द्वारा, राइट। कुछ कंट्रीज हैं जिन्होंने अपने बिटकॉइन जारी किए हैं, कुछ अभी नहीं कर रहे हैं, कुछ डर रहे हैं, राइट। अलग अलग पॉलिटिशियंस के अपने पॉइंट ऑफ व्यू हैं, टेक्निकल्स के अपने पॉइंट ऑफ व्यू हैं, जो इकोनॉमिस्ट हैं उनके पॉइंट ऑफ व्यू हैं। तो ये सब जो है अभी एक तरीके से रिस्क फैक्टर्स इसमें जुड़े हुए हैं। तो आपको मोटे तौर पे यही समझ लेना चाहिए कि भैया अगर आप पैसा लगाना चाह रहे हो तो आपको एक तरीके से इसमें घुसना पड़ेगा और आपको जोखिम उठाने की क्षमता भी रखनी पड़ेगी, राइट। तो I hope आपको यहाँ पे ये चीज़ क्लियर हो गया होगा। अगर आप आईटीआर भरने जा रहे हो तो ज़रूर इन सारी चीज़ों का जिक्र करें, और आप नहीं भी जिक्र करेंगे तो आप ज़रूर सामने आ जाएंगे। आपने जो जो चीज़ें की हैं, आप जो जो इकोनॉमिकल एक्टिविटीज़ कर रहे हैं वो ज़रूर पकड़ में आएंगी गवर्नमेंट के, because आपकी हर एक इकोनॉमिकल एक्टिविटीज़ गवर्नमेंट के डिफरेंट टूल्स के द्वारा मैप्ड हो रही हैं।
और कभी भी अगर IT department आपके चीज़ों को वेरीफाई करना चाहेगा तो उसको ए टू जेड चीज़ें मिल जाएंगी। बिकॉज मैं आपको मोटे तौर पे बता दूं, आप जो आधार कार्ड और पैन कार्ड यूज करते हैं डिफरेंट जगह, वो ऐसे अम्ब्रेला टूल्स हैं ना कि उनसे आप बच नहीं सकते हैं, उनसे कोई चीज़ आप छुपा नहीं सकते हैं, राइट। चलिए, तो आई होप आपको ये हेल्पफुल रही होगी वीडियो में। अगर आपको कुछ और जानने की इच्छा हो रही है डिटेल में तो जरूर जरूर कमेंट करें, उसके टर्म में डिटेल में वीडियो बनाई जा सकती है, राइट। चलिए, थैंक यू, मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Have a nice day, great day, thank you.